हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सॉल्व करने वाले हैं practice set 2.5। देखो फर्स्ट क्वेश्चन हमें क्या दिया हुआ है, फाइंड द वैल्यू। तो हमें क्या करना है, वैल्यू फाइंड आउट करना है। देखो यहाँ पे 15 माइनस टू दिया हुआ है। देखो यहाँ पे हमें टू लाइंस दिख रही है। ये लाइंस का मतलब क्या है ये मैं आपको सबसे पहले बताती हूँ। सो, ये प्रैक्टिस सेट स्टार्ट करने से पहले हमें एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होती है वो पता होना चाहिए। तो सबसे पहले हमें समझना होगा कि एब्सोल्यूट वैल्यू मतलब क्या होता है। देखो ये इसकी डेफिनेशन है, the absolute value of any number is its distance away from zero. देखो यहाँ पे मैंने डिस्टेंस को अंडरलाइन किया है, इसका मतलब ये है कि किसी भी नंबर की एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होती है, उसका डिस्टेंस होता है जीरो से। तो चलो इसको नंबर लाइन की हेल्प से हम समझते हैं। सो नंबर लाइन में हम एग्जाम्पल के थ्रू इसे समझने की कोशिश करते हैं। देखो हमने यहाँ पे टू एग्जाम्पल्स लिए हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल में हमने क्या लिया है, थ्री लिया है, और सेकेंड एग्जाम्पल में हमने माइनस थ्री लिया है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने ये टू लाइंस लगाई है। इसका मतलब ये क्या है कि हमें इस थ्री की एब्सोल्यूट वैल्यू बतानी है। ये जो दो लाइन है इसका मतलब होता है एब्सोल्यूट वैल्यू। इसका मतलब इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू हमें बतानी है। इसका मतलब थ्री का जीरो से कितना डिस्टेंस है वो हमें बताना है। सेकेंड एग्जाम्पल में माइनस थ्री है, इसका मतलब माइनस थ्री की एब्सोल्यूट वैल्यू हमें बतानी है। तो जब हमें किसी भी नंबर की एब्सोल्यूट वैल्यू निकालनी होती है, इसका मतलब हमें बताना होता है कि उसका डिस्टेंस क्या है, चाहे वो राइट साइड में हो या फिर लेफ्ट साइड में हो, यहाँ पे डायरेक्शन मैटर नहीं करता है। सो, सबसे पहले हम थ्री के एब्सोल्यूट वैल्यू निकालते हैं। तो देखो ये है जीरो और ये है थ्री, मतलब ये जीरो से लेके ये थ्री तक जाने में हम किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, राइट साइड में जा रहे हैं। और ये वाली जो डिस्टेंस होगी थ्री, ये क्या होगा, इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू होगी। इसका मतलब इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री। सेकेंड एग्जाम्पल में हमें दिया हुआ है माइनस थ्री। तो देखो ये जीरो से लेके ये माइनस थ्री का जो डिस्टेंस है वो कितना हो जाएगा, माइनस थ्री की एब्सोल्यूट वैल्यू। सो जब हम माइनस थ्री की एब्सोल्यूट वैल्यू निकाल रहे हैं तो हम लेफ्ट साइड में आए one two three, three units आए। जब हम थ्री की एब्सोल्यूट वैल्यू निकाल रहे थे तो हम राइट साइड में गए, फिर भी हम क्या गए, थ्री यूनिट गए। इसका मतलब माइनस थ्री की एब्सोल्यूट वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री हो जाएगी, because इसका डिस्टेंस कितना है three, one two three, three unit हम गए लेफ्ट साइड में, सो इसकी वैल्यू भी कितनी हो जाएगी, थ्री हो जाएगी। सो, बच्चों आपको ये बात तो समझ में आ गई है कि एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होती है, जीरो से लेके जो भी हमारा यूनिट हम जितना मूव कर रहे हैं उतना डिस्टेंस। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आपको समझने वाली बात यह है बच्चों कि डिस्टेंस कभी भी नेगेटिव नहीं होता है। एब्सोल्यूट वैल्यू की कि ये कभी भी नेगेटिव नहीं होता है। मतलब आप खुद सोचो, अगर आप कहीं से मतलब एक लोकेशन से आप दूसरे लोकेशन में जा रहे हो तो वो कभी भी माइनस तो नहीं होगा ना। सो, हमेशा याद रखना कि एब्सोल्यूट वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होती है। जैसे हमने यहाँ पे देखा था कि माइनस थ्री था तो हमने यहाँ पे क्या किया, थ्री यूनिट का मूवमेंट किया, तो यहाँ पे ये क्या आया, पॉजिटिव आया। सो, बहुत सिंपल है, आपको बस इस बात का ध्यान रखना है कि एब्सोल्यूट वैल्यू वाली लाइन से जब आप नंबर को बाहर निकालोगे तो वो हमेशा पॉजिटिव रहेगा, because distance कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता है। सो, ये स्टेटमेंट मैंने लिख दिया है, the absolute value of any number will always be positive. तो देखो एब्सोल्यूट वैल्यू का ये साइन है कि यहाँ आपको दो लाइन दिखेंगे और इस दो लाइन में से जब भी आप नंबर को बाहर निकालोगे तो वो हमेशा पॉजिटिव रहेगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। देखो वही सेम चीज आपको टेक्स्ट बुक में भी दिया हुआ है, the absolute value of any real number is never negative, मतलब वो कभी भी नेगेटिव नहीं होता है। देखो यहाँ पे हमें एग्जाम्पल में दिया है कि थ्री का एब्सोल्यूट वैल्यू कितना होगा, थ्री होगा। अगर हमारे पास माइनस थ्री है तो उसका एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होगा, पॉजिटिव होगा। और जीरो का एब्सोल्यूट वैल्यू कितना होता है, जीरो ही होता है। मतलब या तो पॉजिटिव रहेगा और अगर जीरो है तो उसका जीरो रहेगा, because zero हमें पता है कि नेगेटिव नहीं होता है, जीरो अपने आप में एक पॉजिटिव नंबर है, सो इसका जीरो का जीरो ही रहेगा। अब हम आते हैं इसके क्वेश्चन नंबर वन में। देखो यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, फाइंड the value. तो यहाँ पे एब्सोल्यूट वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है फिफ्टीन माइनस टू की। तो चलो स्टार्ट करते हैं इसको सॉल्व करना। तो सॉल्यूशन में हमने ये क्वेश्चन को सेम यहाँ पे कॉपी कर लिया है, fifteen minus two equals to. So यहाँ पे नॉर्मली जैसा ऑपरेशन होता है वैसा ही हम करेंगे, मतलब फिफ्टीन में से टू को हम माइनस करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, थर्टीन। बट ये थर्टीन यहाँ पे क्या है, हमें इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू निकालनी है और थर्टीन मतलब जीरो से उसका डिस्टेंस कितना होगा, थर्टीन यूनिट्स ही होगा, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, थर्टीन। मतलब फिफ्टीन माइनस टू का एब्सोल्यूट वैल्यू कितना हो जाएगा, थर्टीन। सो आंसर हमेशा पॉजिटिव आना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब हम आते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन में। सो यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, हमें एब्सोल्यूट वैल्यू फाइंड आउट करनी है फोर माइनस नाइन की। सो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, फोर में से नाइन को हम माइनस करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, माइनस फाइव मिलेगा। सो हमने यहाँ पे नाइन से फोर को माइनस किया और बिगर नंबर का साइन लगा दिया। अब इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू मतलब इस एब्सोल्यूट वैल्यू वाले मशीन से इसको हम बाहर निकालेंगे तो हमें कितना मिलेगा, फाइव मिलेगा। Because हमने पढ़ा है ना कि एब्सोल्यूट वैल्यू कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती है, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, फाइव। अब हम आते हैं इसके थर्ड क्वेश्चन में। सो यहाँ पे देखो ये क्या है, सेवन है और सेवन की एब्सोल्यूट वैल्यू कितनी हो जाएगी, सेवन हो जाएगा। मल्टीप्लाई का साइन हम एज it is लगाएंगे और यहाँ पे है माइनस फोर, तो माइनस फोर की एब्सोल्यूट वैल्यू जब इसको हम यहाँ से बाहर निकालेंगे तो वो क्या हो जाएगा, एक पॉजिटिव नंबर हो जाएगा और यहाँ पे हम इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो सेवन फोर सा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी एट, और ये हो जाएगा इसका आंसर।
अब हम आते हैं इसके क्वेश्चन नंबर टू में। देखो यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, सॉल्व। इसका मतलब हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। और यहाँ पे इसका सॉल्यूशन हमें दिया हुआ है कि वन है। इसका मतलब थ्री एक्स माइनस फाइव, इसकी जो एब्सोल्यूट वैल्यू होगी वो कितनी होगी, वन होगी। देखो हमें पता है कि अगर हम इस पार्ट को सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने के बाद जो आंसर आएगा वो कितना आना चाहिए, वन होना चाहिए। और वन होना चाहिए इसका मतलब अगर इसको हमने सॉल्व किया तो हमारे पास वन आया, ठीक है, वन आएगा तब भी इसका आंसर वन होगा, या फिर माइनस वन होगा तभी इसे हम बाहर निकालने के बाद उसे वन ही लिखेंगे। मतलब सो हमें पता है कि किसी भी इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद जो भी उसका आंसर आएगा, चाहे वो नेगेटिव आए या फिर पॉजिटिव आए, तो वो बाहर आने के बाद एक पॉजिटिव नंबर ही रहेगा। इसका मतलब इसके दो सॉल्यूशन हो सकते हैं। इसका एक सॉल्यूशन तो ऐसा होगा कि हमें वन मिले, और दूसरा सॉल्यूशन ये भी हो सकता है कि माइनस वन मिले, because minus one भी मिलेगा तब भी उसे हम क्या लिखेंगे, वन ही लिखेंगे। इसका मतलब यहाँ पे दो कंडीशन है, तो वो हम लिख लेते हैं। देयरफॉर देखो फर्स्ट कंडीशन हमें क्या है कि थ्री एक्स माइनस फाइव है, इसको अगर हमने सॉल्व किया तो हमें कितना मिला, वन मिला। हो सकता है ना कि वन मिले, पॉजिटिव नंबर भी मिल सकता है, नेगेटिव भी मिल सकता है। या फिर सेकंड कंडीशन हमारे पास ये है कि अगर हमने थ्री एक्स माइनस फाइव है, इसको हमने सॉल्व किया तो हमें क्या मिल जाएगा, माइनस वन मिल जाएगा। देखो अगर इसको सॉल्व करने के बाद अगर हमें माइनस वन मिलता है तब भी वो बाहर निकल के क्या रहेगा, वन ही मिलेगा। इसका मतलब इसको सॉल्व करने के बाद टू टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन हमारे पास आ सकते हैं, या तो वन आए या फिर माइनस वन आए। इसका मतलब जब इसको हम सॉल्व करेंगे और एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो हमें टू टाइप के आंसर मिल सकते हैं। एक्स की वैल्यू वो भी मिल सकती है जिसमें वन मिले, या फिर एक्स की वैल्यू वो भी हो सकती है जिसमें माइनस वन मिले। तो ये दोनों को साइमल्टेनियसली हम साथ में सॉल्व करेंगे। सो, इसका मतलब ये है कि इस क्वेश्चन में हमें x के टू वैल्यूज मिलने वाले हैं। तो चलो यहाँ पे टू पार्ट है, वन बाय वन हम सॉल्व कर लेते हैं। बिल्कुल वैसे ही इक्वेशन को सॉल्व करना है जैसे हम अभी तक कर रहे थे, काफी इजी है। हमें x की वैल्यू निकालनी है तो इसे हम लिख सकते हैं थ्री एक्स इक्वल्स टू, ये क्या है, वन है, ये यहाँ पे माइनस है, जब ये राइट साइड में मतलब इक्वल साइन के राइट साइड में जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, प्लस साइन में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, प्लस फाइव। सो हमें क्या करना है, x की वैल्यू निकालनी है, इसे हम फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। Three x equals to one plus five कितना हो जाएगा, six. Therefore x equals to ये हो जाएगा सिक्स डिवाइडेड बाई, यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन में है, इसे हम शिफ्ट करेंगे राइट साइड में तो वो डिवीजन के प्लेस में चला जाएगा। और इसको हम रिड्यूस कर लेते हैं, ये हो जाएगा थ्री वन जा और ये हो जाएगा थ्री टू जा। देयरफॉर हमें x की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, टू। तो ये हो गया इसका फर्स्ट सॉल्यूशन। सेकेंड सॉल्यूशन ये है कि इसको सॉल्व करने के बाद अगर हमें माइनस वन मिल रहा है तो उस कंडीशन में x की वैल्यू क्या होगी वो भी हम निकाल लेते हैं।
और देखो हमें क्या करना है, थ्री एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो थ्री एक्स इक्वल्स टू ये है माइनस वन, ये इधर राइट साइड में शिफ्ट होके प्लस साइन में चेंज हो जाएगा। सो, इसे हम लिख सकते हैं three x equals to plus minus क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो फाइव में से वन को माइनस किया तो हमें कितना मिल जाएगा, फोर, प्लस साइन रहेगा क्योंकि बिगर नंबर के साथ यहाँ पे प्लस साइन है। देयरफॉर फाइनली हमें यहाँ पे x की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, फोर अपॉन थ्री। सो इसको हम फर्दर रिड्यूस नहीं कर सकते हैं, तो ये क्या हो जाएगी, x की वैल्यू हो जाएगी। सो, इसका फाइनल आंसर हम कैसे लिख सकते हैं, x equals to to और x equals to four upon three, और ये हो जाएगा इसका फाइनल आंसर। अब हम आते हैं इसके क्वेश्चन नंबर टू में। देखो यहाँ पे हमें सॉल्व करना है सेवन माइनस टू एक्स, तो इसको सॉल्व करने के बाद हमें आंसर कितना मिलना चाहिए, फाइव मिलना चाहिए। तो सेम हमने जैसे प्रीवियस क्वेश्चन में किया वैसे ही रहेगा। So seven minus two x को सॉल्व करने के बाद आंसर या तो हमें फाइव मिलेगा या फिर माइनस फाइव मिलेगा। तो दोनों ही कंडीशन में फाइव हो या माइनस फाइव हो, उसे जब हम उसकी एब्सोल्यूट वैल्यू में इस मशीन से बाहर निकालेंगे तो हमें कितना मिलेगा, फाइव मिलेगा। तो चलो दोनों कंडीशन को हम लिख लेते हैं। फर्स्ट कंडीशन ये हो जाएगी कि सेवन माइनस टू एक्स, इसकी वैल्यू कितनी हो, या तो वो फाइव हो सकती है या फिर सेवन माइनस टू एक्स, इसे हम सॉल्व करें तो हो सकता है कि हमें माइनस फाइव मिल जाए। तो इसको हम फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। देयरफॉर यहाँ पे हमारे पास है minus two x equals to ये कितना है, फाइव है, ये सेवन को हम राइट साइड में शिफ्ट करेंगे तो साइन चेंज हो जाएगा, ये प्लस साइन जो है वो माइनस साइन में चेंज हो जाएगा। देयरफॉर हमारे पास है minus two x equals to five में से सेवन को माइनस करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, माइनस टू मिलेगा। ठीक है, उसके बाद अब हम यहाँ पे x की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो ये हो जाएगा देयरफॉर x equals to कितना हो जाएगा, minus two upon minus two. और हमें पता है कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में अगर माइनस साइन हो तो वो आपस में कैंसिल हो सकते हैं और ये भी आपस में कैंसिल हो जाएंगे, टू वन जा टू वन जा। It means हमें x की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, x equals to one. Now इसके सेकेंड पार्ट को भी हम सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे भी हमारे पास है टू एक्स इक्वल्स टू ये कितना है, माइनस फाइव, ये प्लस में है, इधर जाके ये माइनस साइन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे, minus two x equals to minus minus क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। सो सेवन प्लस फाइव कितना हो जाएगा, ट्वेल्व, और बिगर नंबर का यहाँ पे हम साइन लगाएंगे। नाउ अब हम x की वैल्यू निकाल लेते हैं, x equals to कितना हो जाएगा, minus twelve upon minus two. Again ये दोनों माइनस माइनस कैंसिल हो जाएंगे, इसको हम रिड्यूस कर लेते हैं, टू वन जा टू सिक्स जा। देयरफॉर हमें x की वैल्यू यहाँ पे कितनी मिल जाएगी, सिक्स।
सो फाइनल आंसर हम यहाँ पे लिख लेते हैं कि x equals to क्या हो जाएगा वन और x equals to six और ये हो जाएगा इसका आंसर। अब हम सॉल्व करते हैं इसका क्वेश्चन नंबर थ्री। देखो यहाँ पे हमें ये फ्रैक्शन के फॉर्म में दिया हुआ है, बट don't worry, बहुत इजी है ये भी। तो यहाँ पे हमें eight minus x upon two दिया हुआ है, तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमें आंसर क्या मिलेगा, फाइव मिलेगा, जैसा कि हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है। या फिर eight minus x upon two है, इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, माइनस फाइव मिलेगा। मतलब इसको सॉल्व करने के बाद या तो फाइव मिले या फिर माइनस फाइव मिले, बट एब्सोल्यूट वैल्यू में उसकी वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होती है तो हमें फाइव मिलेगी। सो ये दो कंडीशंस हमने यहाँ पे लिख लिए हैं। चलो अभी फटाफट इसको सॉल्व कर लेते हैं। बहुत छोटा सा और इजी इक्वेशन है। सो इसे हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, देखो यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, eight minus x equals to, देखो यहाँ पे ये डिवीजन के फॉर्म में है, बट ये राइट साइड में जब जाएगा तो मल्टीप्लीकेशन के फॉर्म में आ जाएगा। तो बहुत सिंपल, ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, फाइव इंटू टू। सो इसे हम क्या लिख सकते हैं, eight minus x equals to five two जा कितना हो जाएगा, टेन। तो फाइनली हमें क्या करना है, x की वैल्यू निकालनी है, बट यहाँ पे ये क्या है, माइनस एक्स है, कोई बात नहीं है, इसको एज it is लिख लेते हैं। ये हो जाएगा टेन और ये यहाँ पे प्लस में है तो इसे हम इधर राइट साइड में शिफ्ट करेंगे तो इसका साइन चेंज हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। Therefore minus x equals to ये कितना हो जाएगा, टेन में से एट को माइनस किया तो हमें कितना मिल गया, two. Therefore x equals to minus two, मतलब ये जो माइनस है ना x का, वो ये x की वैल्यू है, तो इसका जो साइन है वो इसका साइन है, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस टू। अब हम आते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में, इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। देखो ये हमारे पास है eight minus x equals to minus five है, ये भी यहाँ पे राइट साइड में शिफ्ट होगा तो मल्टीप्लीकेशन के फॉर्म में आ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, टू। सो यहाँ पे से हम लिख सकते हैं eight minus x equals to minus five में टू को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, माइनस टेन। उसके बाद हम इसे लिख सकते हैं minus x equals to minus ten, ये यहाँ पे प्लस में है, ये भी राइट साइड में जाके माइनस साइन में चेंज हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, minus eight. Minus x equals to minus minus plus हो जाएगा, सो टेन प्लस एट कितना हो जाएगा, एटीन। और यहाँ पे हम ये बिगर नंबर का साइन लगाएंगे। अगर ये दोनों साइड में माइनस साइन होता है तो वो आपस में कैंसिल हो सकता है। It means finally हमें x की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, एटीन। सो इसका फाइनल आंसर हम लिख लेते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, x equals to minus two और x equals to eighteen.
सो, अब हम आ गए इसके क्वेश्चन नंबर फोर में जो इसका लास्ट क्वेश्चन है। चलो ये भी हम फटाफट सॉल्व कर लेते हैं बहुत इजी है। देखो यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है five plus x upon four इसकी वैल्यू हमें निकालनी है। तो इसकी वैल्यू इसे सॉल्व करने के बाद हमें या तो फाइव मिलेगी या फिर five plus x upon four को हम सॉल्व करेंगे तो हमें कितना मिलेगा? माइनस फाइव। सो इसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं? देखो यहाँ पे जो फाइव है वो प्लस में है, इसे हम राइट साइड में शिफ्ट करेंगे तो वो माइनस साइन में चेंज हो जाएगा। और इस तरफ हमारे पास है x upon four equals to ये हो जाएगा फाइव, इसे इधर शिफ्ट किया तो ये माइनस साइन में चेंज हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद ये एक्स अपॉन फोर तो हमारा एज इट इज रहेगा, फाइव में से फाइव को माइनस किया तो हमें कितना मिल जाएगा? जीरो। नाउ इसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं? देखो हमें निकालनी है x की value, so x equals to यहाँ पे है ये जीरो, ये डिवीजन में है, इसे इधर भगा देते हैं हम राइट साइड में, तो ये कितना हो जाएगा? मल्टीप्लाई के फॉर्म में आ जाएगा और ये for x equals to zero four जा कितना होता है? जीरो। सो हमें x की वैल्यू कितनी मिल गई? जीरो। चलो नेक्स्ट वाला भी फटाफट सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास है फाइव, इसे भी हम शिफ्ट करते हैं तो लेफ्ट साइड में रहेगा x upon four equals to ये है माइनस फाइव, ये इधर शिफ्ट होके माइनस साइन में चेंज हो जाएगा तो ये हो जाएगा minus five. So x upon four equals to minus minus क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। सो फाइव प्लस फाइव कितना हो जाएगा? टेन। और कॉमन साइन यहाँ पे हमें माइनस साइन लगाना होगा। सो, अब हम क्या करेंगे, x की वैल्यू निकालेंगे। सो x इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, ये minus ten as it is रहेगा, ये राइट साइड में जाके यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा। चलो फटाफट इसे मल्टीप्लाई कर लेते हैं। So x equals to ten four जा कितना हो जाएगा? फोर्टी, और ये हो जाएगा माइनस। इसका मतलब x की वैल्यू हमें कितनी मिल गई? जीरो और माइनस फोर्टी। सो हम यहाँ पे इसका फाइनल आंसर भी लिख लेते हैं कि हमें कितना मिल गया, x इक्वल्स टू जीरो और
X equals to minus 40.
और ये हो जाएगा इसका आंसर। और इसके साथ ही हमने practice set 2.5 कंप्लीट कर लिया है। नया कॉन्सेप्ट है एब्सोल्यूट वैल्यू का, बट बहुत इजी है। आई होप आपको भी बहुत इजी लगा होगा। मुझे कमेंट करके बताओ कि आपको ये इजी लगा या टफ लगा। सो, आज के वीडियो में इतना ही बच्चों, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो। सो, जल्दी मिलते हैं बच्चों न्यू वीडियो में। Thank you, bye.